अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं ठीक हूं। दोस्तों, whatsapp के ऊपर आप जो किसी के साथ चैट करते हैं, किसी को लिख के मैसेज सेंड करते हैं, तो उस राइटिंग का स्टाइल हर दफ़ा आप एक ही तरह का रखते हैं, font चेंज नहीं करते, जिससे अगला बंदा भी बोर हो जाता है और आप भी बोर हो जाते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि किस तरह आप whatsapp के ऊपर font चेंज कर करके अगले बंदे को मैसेज सेंड कर सकते हैं, जिससे वो भी बोर नहीं होगा और आप भी बोर नहीं होंगे और आपका मैसेज भी खूबसूरत और दिलकश लगेगा। चलें चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको मैं सिखाता हूं कि किस तरह आपने whatsapp पर font चेंज करने हैं। उससे पहले जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, क्योंकि मेरे चैनल पर आप लोगों को इस तरह की नई नई चीज़ें सीखने को, देखने को मिलती रहती हैं।
तो दोस्तों, whatsapp पर आपने font किस तरह चेंज करने हैं, नॉर्मल मैसेज मैं आपको सेंड करके दिखाता हूँ। ये देखें जी, ये होता है नॉर्मल मैसेज और अभी मैं आपको font चेंज करके दिखाता हूँ। Font आपने किस तरह चेंज करना है, आपने प्रेस करना है अंडरस्कोर, अंडरस्कोर प्रेस करने के बाद हम मैसेज टाइप कर लेते हैं। मैसेज टाइप कर लिया और इसके बाद में भी आपने अंडरस्कोर प्रेस कर देना है, यानी स्टार्ट में भी आपने अंडरस्कोर प्रेस करना है और लास्ट में भी, एंड पे भी आपने अंडरस्कोर प्रेस करना है। और ये देखें इसका स्टाइल जो है वो चेंज हो गया है, ठीक है, थोड़ा तिरछा हो गया, टेढ़ा हो गया है। हम सेंड कर देते हैं। ये देखें जी, दोनों का स्टाइल जो है वो अलग अलग हो गया है। अभी मैं आपको दूसरे नंबर पे एक और font है उसके बारे में बताता हूँ, ये आपने किस तरह चेंज करना है। इसके लिए आपने स्टार प्रेस करना है। स्टार प्रेस करने के बाद आपने मैसेज टाइप करना है। मैसेज टाइप करने के बाद आपने फिर स्टार प्रेस कर देना है और ये देखें ये बोल्ड हो गया है, मोटा हो गया, ठीक है। ले ले इसका राइटिंग का स्टाइल जो है वो थोड़ा मोटा हो गया है। इसको हम सेंड कर देते हैं। ये देखें तीनों चैटिंग का स्टाइल, तीनों मैसेजेस का स्टाइल जो है वो अलग अलग है, ठीक है। पहला नॉर्मल है, दूसरा भी अलग है और तीसरा भी अलग है। तो इस तरह से दोस्तों आप whatsapp के ऊपर font चेंज कर कर के अगले बंदे को मैसेज सेंड कर सकते हैं।
तो जी हाँ दोस्तों, ये तो थी आज की वीडियो। I hope आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई होगी। whatsapp के ऊपर किस तरह आपने font चेंज करने हैं ये तरीका आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर किया करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। चलें मिलते हैं किसी और अच्छी सी नई वीडियो के साथ। अपनी दुआओं में याद रखें। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।